आरजेडी नेता और नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav आज से jansamvad yatra के दूसरे चरण पर निकले हैं। tejashwi yadav का यात्रा आज बिहार के banka जिला में पहुंचा और वहां पर tejashwi yadav ने अपने कार्यकर्ता को मूल मंत्र दिया है। देखिए, उन्होंने कहा कि आप नेता का परिक्रमा मत कीजिए, बल्कि जनता के बीच में जाकर लोगों से मुलाकात कीजिए, जनता से बातचीत कीजिए और आप बताइए कि हमारा विजन क्या है। हमारी सरकार आएगी तो हम 200 यूनिट बिजली मुफ्त में देंगे। tejashwi yadav ने कहा कि राशन 5 किलो जगह 10 किलो राशन दिया जाएगा। देखिए, लेकिन अचानक एक बड़ी खबर सामने आई जब tejashwi yadav का यात्रा दूसरा चरण निकल चुका है, लेकिन इसी बीच अब tejashwi yadav का जो यात्रा है उसे रद्द करना होगा। देखिए, आज 16 अक्टूबर है, tejashwi yadav आज banka जिला में रहेंगे और 17 अक्टूबर को जमुई में, लेकिन उसके बाद से tejashwi yadav का कार्यक्रम स्थगित हो जाएगा। इसके पीछे की बड़ी वजह है कि आपको मालूम है कि झारखंड और बिहार में जो इलेक्शन कमीशन है वह प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात को जारी कर देते हैं कि झारखंड में बिहार जो विधानसभा का चुनाव है वह होगा और इधर बिहार में भी 4 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है। तो कहीं ना कहीं इसमें अब tejashwi yadav की जो है व्यस्तता है वह बढ़ जाएगी। तो कहीं ना कहीं tejashwi yadav अब इस यात्रा को रद्द कर रहे हैं। देखिए, इसी को लेकर बातें सामने आई कि tejashwi yadav की जो यात्रा है उसको अब थोड़े दिन के लिए स्थगित किया जा रहा है, क्योंकि tejashwi yadav जिस तरीके से अब चुनाव में है वह सक्रिय हो जाएंगे, क्योंकि झारखंड में भी tejashwi yadav का जाना जरूरी है और इधर 4 जो बिहार में विधानसभा सीट पर उपचुनाव है उसमें भी tejashwi yadav पूरी दम लगाएंगे, क्योंकि उनको पता है कि 2025 में फाइनल मैच है, लेकिन सेमीफाइनल मैच इसी महीना यानी कि जो अक्टूबर है इसके ठीक अगले महीने बाद 13 नवंबर को जो चुनाव है उसमें होने वाला है। क्योंकि tejashwi yadav को एक एक चीज़ भी मालूम है कि किस तरीके से जो है वह बिहार में अगर इन 4 सीटों पर tejashwi yadav की पार्टी बेहतर परफॉर्मेंस करती है, अगर जीत कम से कम 3 सीट पर जीत जाती है तो फिर 2025 में यानी कि अगले विधानसभा चुनाव में tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बनने से कोई नहीं रोक सकता है। tejashwi yadav का स्ट्राइक रेट बेहतर हो जाएगा। तो इसके लिए tejashwi yadav पूरी तरीके से अब दम लगाकर मैदान में उतर चुके हैं। बहरहाल, आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।